हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो, आज डिस्कस करेंगे सुप्रीम कोर्ट का एक ऐसा केस जो कि बात करता है Bengali film के बारे में। अब आप में से बहुत सारे लोग शायद ये वीडियो स्किप करना चाहें क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि हम इस चैनल पे इसलिए आते हैं जिससे हमें मिल पाए law related content. So film विल्म की बातें यहाँ कहाँ हो रही हैं? देखिए, ये केस आपके लिए जानना इसीलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये केस कंसिस्ट करता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो कि है Article 19. सो हर एक चीज़ को ध्यान से समझेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले इस केस का नाम जान लेते हैं, Indibily creative private limited versus government of West Bengal 2019 की काफ़ी इंपॉर्टेंट जजमेंट रही है ये। सो, कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं इस केस के बारे में। सो, आप देख सकते हैं एक Bengali film थी जिसका नाम था भविष्योतेर भूत, उसको unofficially बैन कर दिया जाता है गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल के द्वारा। गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल यहाँ पे कोई क्लियर और स्पेसिफाइड रीजन देती नहीं है, बस अनऑफिशियली उठा के इस पिक्चर को बैन कर दिया जाता है। बंगाल में जो सिनेमा हॉल्स थे वहाँ इस पिक्चर को रिलीज ही नहीं होने दिया जाता। सो, यहाँ जब government of West Bengal unofficially ban कर देती है भविष्योतेर भूत को, तो ऑन द अदर हैंड जो पुलिस अथॉरिटीज़ होती हैं वो प्रोहिबिट करने लग जाती हैं इस फिल्म की स्क्रीनिंग। जितने भी यहाँ सिनेमा हॉल्स होते हैं वहाँ पुलिस ये पिक्चर लगने ही नहीं देती। और तो और यहाँ पे जो पुलिस अथॉरिटीज़ होती हैं वो लॉ एंड ऑर्डर को एक तरफ उठा के रख देती हैं और बिना किसी रीज़न के इस पिक्चर की स्क्रीनिंग को रोकने लग जाती हैं। जितने भी यहाँ पे हॉल्स होते हैं जो कि सिचुएटेड होते हैं बंगाल में, वहाँ ये पिक्चर की स्क्रीनिंग ही नहीं होने देती पुलिस अथॉरिटीज़। सो जो पिक्चर के फिल्म मेकर्स थे वो पहुंच जाते हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, पिटीशन डालते हैं बेसिकली। उस टाइम जब ये केस सुना जा रहा था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, तो टू जजेस की बेंच यहाँ कंस्टिट्यूट हुई थी, जिसमें सबसे पहले जज थे जस्टिस डॉक्टर धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ और दूसरे वो थे justice Hemant Gupta. So film makers approach करते हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को regarding unofficial ban of their film. So जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाली जाती है अनऑफिशियल बैन के रिगार्डिंग, तो Article 19 यहाँ कंटेक्स्ट में आता है। Article 19 आप लोगों को पता ही होगा, freedom of speech and expression के बारे में बात करता है। अब आप में से बहुत सारे लोग ये पूछेंगे कि Article 19 रिलेवेंट कैसे है एक पिक्चर को लेके। देखिए, अगर मैं बात करूं एक पिक्चर के थ्रू भी आप कई सारी चीज़ें लोगों के बीच एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया Article 19 of the Indian Constitution freedom of speech and expression के बारे में बात करता है। Article 19 सिंपली ये कहता है कि हर, कि हर एक सिटीजन को ये राइट है कि वो अपनी स्पीच और कोई भी चीज़ ऐसी जो वो एक्सप्रेस करना चाहता है लोगों के बीच वो एक्सप्रेस कर सकता है। तो एक फिल्म भी काइंड ऑफ अ मीडियम बन जाता है जिसकी हेल्प से हम चीज़ें लोगों तक पहुंचा सकते हैं, हम अपनी चीज़ें लोगों तक एक्सप्रेस कर सकते हैं। सो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी थी इस केस में। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये कहते हैं कि जो फ्री स्पीच है उसको मॉब वायलेंस के डर से कर्टेल नहीं किया जा सकता। सो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का सिंपल वर्ड्स में यही कहने का मतलब है कि अगर कोई पर्सन फ्री स्पीच रख रहा है, कोई पर्सन अपने वर्ड्स रख रहा है, तो उस चीज़ को कैंसिल नहीं किया जा सकता मॉब वायलेंस के डर से। सो, यहाँ मॉब वायलेंस का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, मॉब का मतलब होता है भीड़, वायलेंस का मतलब होता है हिंसा। देखिए जब बहुत सारे लोग, जनरली कोई भीड़ है लोगों की, सेवरल पर्सन्स हैं, वो कोई ऐसा एक्ट करते हैं जो कि शांति भंग करता है, कंसिस्ट करता है ऐसी कोई भी एक्टिविटी को जो वायलेंस फैलाती है, उस चीज़ को कहते हैं mob violence. So honourable supreme court काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स देने के बाद पुलिस अथॉरिटीज़ को भी यहाँ पे डायरेक्शन देते हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये कहते हैं कि जो पुलिस है वो अपनी मर्जी से जो चाहे वो नहीं कर सकती। पुलिस ये डिसाइड करने वाली कोई नहीं होती कि लोग किस तरह की फिल्म देखेंगे और किस तरह की नहीं। पुलिस को यहाँ फॉलो करना पड़ेगा लॉ एंड ऑर्डर, पुलिस को रूल ऑफ लॉ के हिसाब से यहाँ चलना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ पहले की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पुलिस ने लॉ एंड ऑर्डर एक तरफ उठा के रख दिया था, पुलिस लॉ एंड ऑर्डर को फॉलो नहीं कर रही थी और बस वो भविष्योतिर भूत की फिल्म स्क्रीनिंग को रोकने में लगी हुई थी, फिल्म स्क्रीनिंग की प्रोहिबिशन में लगी हुई थी पुलिस अथॉरिटीज़। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे कंटेक्स्ट क्लियर करते हुए ये चीज़ स्टेट करी कि पुलिस को रूल ऑफ लॉ फॉलो करना पड़ेगा और तो और पुलिस को चलना पड़ेगा लॉ एंड ऑर्डर के हिसाब से, पुलिस अपनी मर्जी से जो चाहे वो नहीं कर सकती। सो, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये जो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ मेंशन की है। So finally honourable supreme court इस केस में अपना वर्डिक्ट देते हैं और वो भविष्योतिर भूत के ऊपर से बैन हटा देते हैं। जो Bengali film थी जिसके ऊपर Unofficially Ban लगा रखा था गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल ने, वो बैन यहाँ पे हट जाता है, वो बैन हटा देते हैं सुप्रीम कोर्ट। और बैन हटाने के बाद सुप्रीम कोर्ट 20 लाख रुपीस का, 20 लाख रुपए का कंपनसेशन देते हैं भविष्योतिर भूत के फिल्म मेकर्स को। सो, काफ़ी बड़ी चीज़ है ये। सो, एक शॉर्ट और सिंपल केस आज हमने डिस्कस किया था। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.